नमस्कार दोस्तों, Exam Sarathi यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा आयोजित suchna sahayak भर्ती 2023 की cut off के बारे में। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता ही है, कल suchna sahayak का एग्ज़ाम हुआ था और कैंडिडेट्स जिन्होंने suchna sahayak का एग्ज़ाम दिया है वो अब वेट कर रहे हैं answer key का। हालांकि बहुत सारी जो अनऑफिशियल आंसर कीज़ हैं उनसे आपने अपनी ओएमआर सीट को मैच किया होगा, अपने आंसर्स को मैच किया होगा और उसके आधार पर आपने कुछ कैलकुलेशन भी की होगी कि आपके कितने मार्क्स के आसपास बन रहे हैं। हालांकि अभी तक कोई ऑफिशियल answer key नहीं आई है, तो इसलिए हम ये नहीं कह सकते कि जो कोचिंग्स वगैरह की जो answer key है उसके आधार पर cut off बताई जा सकती है। लेकिन जो क्वेश्चंस आए हैं, जो क्वेश्चंस का लेवल आया है और उसको देखते हुए नंबर ऑफ़ कैंडिडेट्स जो अपीयर हुए एग्जाम में, सारे फैक्टर्स को देखते हुए हम एक cut off का अंदाज़ा लगा सकते हैं। और आज तक जितने भी एग्ज़ाम्स की cut off के बारे में हमने वीडियो एनालिसिस किया है उसमें लगभग cut off वही रही है, चाहे वो कोई भी एग्ज़ाम रहा हो। सबसे पहले तो बात करते हैं कि कल जो suchna sahayak का एग्ज़ाम हुआ है उसमें कितने प्रतिशत कैंडिडेट्स ने जो है हिस्सा लिया है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं R S M S S B board यानी राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड जो अब rssb हो गया है, उनके जो चेयरमैन है उनका खुद का ट्वीट आप देख सकते हो। इन्होंने खुद अपडेट दिया है कि अस्सी हज़ार कैंडिडेट्स ने ये एग्ज़ाम दिया है, यानी कि 55% टोटल जो रजिस्टर्ड जिन्होंने आवेदन करता थे कैंडिडेट, उनकी संख्या लगभग आप मान के चल सकते हो एक लाख सत्तर हज़ार, सत्तर पिचहत्तर हज़ार के आसपास थी और लगभग 55% यानी अस्सी हज़ार कैंडिडेट्स ने एग्ज़ाम दिया है। और साथ ही चेयरमैन साहब ने ये अपडेट भी दिया है कि किसी तरह की गड़बड़ी या पेपर लीक जैसी बात नहीं हुई है। एक जगह डमी कैंडिडेट को पकड़ा गया है, इसके अलावा कहीं से भी कोई पेपर लीक जैसी या कुछ भी गड़बड़ होने की सूचना नहीं हुई है। तो इस एग्ज़ाम में शांतिपूर्ण तरीके से ये एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ है, जो माना जा रहा था कि नई सरकार में जो पेपर लीक जैसी चीज़ें रुकेंगी। अब बात करते हैं कि कल जो पेपर हुआ उसका लेवल कैसा था, कहाँ बोर्ड ने गड़बड़ी कर दी पेपर देने में, सिलेबस को लेकर भी, भी कैंडिडेट्स जो है वो सवाल उठा रहे हैं कि जो पेपर दिया गया या जो पेपर सेट किया गया उसमें जो है जो वेटेज होना चाहिए वो वेटेज उस हिसाब से नहीं रखा गया विषयों का जिस हिसाब से सिलेबस दिया गया था। क्योंकि अगर बात करें कल के पेपर की तो उसमें सबसे ज़्यादा जो, हालांकि क्वेश्चंस कंप्यूटर के ही ज़्यादा थे, कंप्यूटर से रिलेटेड ही थे, लेकिन जो पेपर जिस तरीके से डिज़ाइन किया गया उसको देख के ऐसे लग रहा था जैसे मैथ रीजनिंग का पेपर हो, यानी कोई बैंक बैंकिंग वाला एग्ज़ाम हो, कोई बैंक पीओ या क्लर्क का एग्ज़ाम हो, ऐसा लग रहा था। और रीजनिंग मैथ रीजनिंग मैथ ही कैंडिडेट्स को नज़र आ रही थी। हालांकि जो कंप्यूटर का पोर्शन है वो 50 से 55% या 54% आप मान सकते हो, 50% के आसपास, 50% के आसपास कंप्यूटर के क्वेश्चंस थे सारे हर तरीके से मिला के। लेकिन पेपर को जिस तरह से सेट किया गया था उसमें रीजनिंग ही ज़्यादा नज़र आ रही थी।
क्योंकि कंप्यूटर से रिलेटेड कई क्वेश्चंस भी हैं जिनमें कुछ कैलकुलेशन थी, तो वो कैंडिडेट्स के दिमाग में एक ऐसा रहा कि ये भी मैथ रीजनिंग जैसा ही क्वेश्चन है। अब रीजनिंग का जो पोर्शन है वो लगभग 35% के आसपास है, हो सकता है थोड़ा इसमें कम ज़्यादा हो। 35% के आसपास रीजनिंग मैथ के क्वेश्चंस दे दिए गए। इसके अलावा अगर बात करें करंट के या जीके के, हम बात करें करंट के या जीके की अगर बात करें तो मात्र सब मिलाकर के 10 क्वेश्चंस थे, जिसमें करंट भी आ गया, जीके भी आ गया और एक क्वेश्चन तो सामान्य विज्ञान का भी दिया गया था, जनरल साइंस का भी दिया गया था। हालांकि वो क्वेश्चंस तो जनरल साइंस का ही था, लेकिन उसे जीके का मानते हुए दे दिया गया। जो मायोफिया वाला क्वेश्चन था वो जनरल साइंस का क्वेश्चन था, उसे जीके के क्वेश्चन में, जो कि सिलेबस में भी नहीं थी जनरल साइंस, फिर भी वो क्वेश्चन दे दिया गया, क्योंकि जनरल साइंस सिलेबस में कहीं मेंशन नहीं है कि जनरल साइंस, लेकिन उसे जीके का मानते हुए वो क्वेश्चन दे दिया गया। तो पेपर डिजाइन करने में बोर्ड की जो कमेटी बैठी है उसने कहीं ना कहीं पेपर बनाने में गड़बड़ की है, जैसा कि कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर के एग्जाम में भी देखा गया था। तो बोर्ड के पास अभी भी जो पेपर बनाने वाली जो भी एक्सपर्ट्स हैं, हो सकता है ये पुराना पेपर जो पहले होना था 7 सितंबर को, वही पेपर उठा के दे दिया गया हो। और इस पेपर के डिजाइनिंग को देख के थोड़ा डाउट होता है कि इस तरीके से पेपर कैसे बनाया गया, क्योंकि जीके का पोर्शन होना चाहिए था जिससे कि कैंडिडेट्स को फ़ायदा होता। रीजनिंग का जिस तरह से पोर्शन दिया गया वो थोड़ा कम किया जा सकता था। तो दोस्तों ऐसा है कि रीजनिंग के क्वेश्चंस कम करके जीके के थोड़े क्वेश्चन बढ़ाए जा सकते थे, जो कि बोर्ड ने नहीं किया। अब बात करते हैं कि जो भी हुआ, जैसा भी पेपर आया, पेपर का लेवल अगर बात करें तो जब कैंडिडेट्स ने पेपर दे के कैंडिडेट्स निकले तो उनको ये पेपर इजी लग रहा था। घर पहुंचते पहुंचते रास्ते में डिस्कशन किया तो थोड़ा सा पेपर और टफ लगा, और answer key अगर कहीं से मिलाई है कोचिंग वगैरह की तो पेपर कई लोगों को टफ भी लगने लगा, कईयों को भी मॉडरेट लग रहा है। लेकिन फाइनल answer key आएगी तब तक बहुत सारी चीज़ें चेंज हो जाएगी। अभी आपको लग रहा होगा कि cut off तो बहुत ज़्यादा हाई जाएगी, 80 प्लस जाएगी, 70 प्लस जाएगी, ऐसा लग रहा होगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। इस भर्ती में भी वैसा ही होने वाला है जैसा कंप्यूटर अनुदेशक वाले में हुआ था। उसमें भी हालांकि नेगेटिव मार्किंग थी, इसलिए बहुत ज़्यादा कम cut off गई, cut off क्या कम गई, उसमें तो पद ही खाली रह गए थे। लेकिन इस बार नेगेटिव मार्किंग नहीं है, इस वजह से थोड़ी सी cut off ठीक ठाक रहने वाली है। और अब बात कर लेते हैं कि जो cut off है वो क्या रह सकती है। तो सबसे पहले तो बात कर लेते हैं कि जो पचपन प्रतिशत कैंडिडेट्स उपस्थित हुए हैं उनमें से कितने कैंडिडेट्स को लिया जाएगा, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पर डेटा जो है वो डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले तो बात करते हैं कि जो पदों की संख्या है वो कितनी है। पदों की संख्या है 2730 और इसमें थोड़ा कम ज़्यादा भी हो सकता है, ऐसा नोटिफिकेशन में दिया गया था। तो हम 2730 पद ही अभी के लिए मान के चलें तो नोटिफिकेशन में साफ दिया है कि टाइपिंग के लिए इसके 3 गुना कैंडिडेट्स लिए जाएंगे, 3 गुना कैंडिडेट्स लिए जाएंगे। तो 2730 के 3 गुना अगर माने तो लगभग आप मान के चलो ये होते हैं आपके 8200 के आसपास।
इक्यासी सौ नब्बे होते हैं, लेकिन इसको आप बयासी सौ मान सकते हो, आठ हज़ार दो सौ पद मान सकते हो, आठ हज़ार दो सौ इतने कैंडिडेट्स को लेना है। और टोटल कैंडिडेट्स कितने हैं? अस्सी हज़ार। तो एक मोटा मोटा आंकड़ा अगर देखें, अस्सी हज़ार में से लगभग आठ हज़ार कैंडिडेट्स को लेना है, यानी कि दस प्रतिशत कैंडिडेट्स को लेना है। दस प्रतिशत आपके अस्सी हज़ार के जो आठ हज़ार हैं वो लगभग दस प्रतिशत होते हैं। तो दस प्रतिशत कैंडिडेट्स को लेना है, यानी कि हर दस में से एक कैंडिडेट जो है वो टाइपिंग एग्ज़ाम देगा। हर दस में से एक कैंडिडेट टाइपिंग एग्ज़ाम देगा। तो इन सभी डेटा का एनालिसिस करने के बाद जो कैंडिडेट्स का रिव्यू मिला है क्वेश्चंस को लेकर के, पेपर के लेवल को लेकर के, किस तरह का पेपर हुआ है, उसके बाद एक cut off हमने तैयार किया और वो cut off आपके साथ हम डिस्कस करने वाले हैं। फाइनल cut off क्या रहेगी वो भी आगे डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों यहाँ से अगर बात करें कि cut off क्या रह सकती है, तो हम मेन जो कैटेगरीज हैं उनकी बात करें तो जनरल कैटेगरी की cut off रह सकती है साठ से पैंसठ। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि आपका जो पेपर है उसमें डेढ़ सौ प्रश्न थे और एक सौ मार्क्स के ये प्रश्न थे, यानी पूरा जो पेपर है आपका सौ नंबरों का था, सौ मार्क्स का था। सौ में से साठ पैंसठ मार्क्स वाले जो कैंडिडेट है, या आप इसको प्रतिशत में भी मान सकते हो, ये क्वेश्चंस नंबर नहीं है, साठ पैंसठ परसेंटेज या मार्क्स मान सकते हो आप, साठ से पैंसठ परसेंट cut off रहने वाली है आपकी जो है टाइपिंग एग्ज़ाम के लिए। फिर टाइपिंग एग्ज़ाम के बाद टाइपिंग एग्ज़ाम में जो क्वालिफाई होंगे उन कैंडिडेट्स, वो तो तीन गुना कैंडिडेट्स हैं, उनमें से पदों के बराबर जो कैंडिडेट्स लिए जाएंगे या उसमें दो गुना लिए जाएंगे या डेढ़ गुना लिए जाएंगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, उसमें cut off फाइनल कितनी बढ़ सकती है वो भी आगे बताएंगे। तो जनरल कैटेगरी cut off साठ से पैंसठ, एससी की cut off अड़तालीस से बावन के बीच, एसटी की cut off चालीस से चौवालीस, बीसी यानी कि ओबीसी की cut off आपकी अट्ठावन से बासठ, लगभग जनरल से आसपास ही रहेगी। और जो अन्य कैटेगरी है ईडब्ल्यूएस की, एमबीसी की, वो लगभग ओबीसी के आसपास ही रहने वाली है, थोड़ा बहुत अंतर हो सकता है। फीमेल कैंडिडेट्स की जो cut off है वो आ, मेल कैंडिडेट से कुछ एक दो मार्क्स कैटेगरी वाइज कम रहेगी। एससी एसटी में हो सकता है थोड़ा मेल फीमेल में कैंडिडेट का ज़्यादा डिफरेंस रहे। एसटी में जो फीमेल कैंडिडेट है उनकी cut off तीस पैंतीस के आस पास भी रह सकती है और एससी के अंदर ये जो आंकड़ा है मेल फीमेल कैंडिडेट का, ये और कम होकर चालीस के आसपास रह सकता है। अब बात करते हैं कि इतनी कम cut off कैसे बता रहे हैं, क्योंकि दोस्तों अभी आपने जो पेपर देख के आए हैं तो आपको लग रहा होगा कि पेपर ईजी है, लेकिन जैसे ही आपने कोचिंग की answer key मिलाई है तो आपको पेपर थोड़ा टफ लगने लगा है बहुत सारे कैंडिडेट्स को। और जब ऑफिशियल answer key आएगी और उसमें जो आंसर सही माने गए होंगे, कुछ क्वेश्चन डिलीट भी होने वाले हैं, ऐसे क्वेश्चंस भी दिए गए हैं जो डिलीट होंगे, पेपर में भी कुछ मिस्टेक्स हैं तो कुछ क्वेश्चंस डिलीट होंगे, कुछ बोर्ड की जो इतिहास रहा है उस हिसाब से जो answer key आएगी उसको देखते हुए यही है कि cut off आपकी इतनी ही रहेगी, इससे ज़्यादा नहीं जाने वाली है, क्योंकि अगर इससे ज़्यादा गई तो फिर फाइनल cut off और भी ज़्यादा चली जाएगी, तो इतनी ज़्यादा cut off नहीं जाएगी। कंप्यूटर अनुदेशक वाला जैसा ही यहाँ पर सिस्टम दिखाई दे रहा है। अब बात करते हैं कि फाइनल cut off कितनी बढ़ सकती है। तो तीन गुना कैंडिडेट्स को लिया जाएगा आपके टाइपिंग एग्जाम में। टाइपिंग एग्जाम में कैंडिडेट्स जितने क्वालिफाई होंगे उनमें से लगभग ये माना जा सकता है कि पदों के डेढ़ गुना कैंडिडेट्स को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जा सकता है, या डेढ़ गुना भी नहीं लेंगे तो जितने पद हैं उनसे कुछ ज़्यादा लिए जा सकते हैं। तो अब बात करते हैं कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में यानी टाइपिंग एग्जाम के बाद cut off कितनी इंक्रीज हो सकती है। तो टाइपिंग एग्जाम में आपको पता ही है कि कैंडिडेट्स जो क्वालिफाइंग करेंगे उसके अकॉर्डिंग आपकी जो cut off है इसी में से तैयार होगी। तो जो क्वालिफाई कर लेंगे वो तो निकल जाएंगे। तो बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट्स हैं जिनके रिटर्न में मार्क्स अच्छे नहीं होंगे लेकिन वो क्वालिफाई कर जाएंगे। बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे भी होंगे जो रिटर्न में अच्छे मार्क्स लेकर आए हैं लेकिन टाइपिंग एग्जाम में हो सकता है वो नहीं निकल पाए। तो तीन गुना कैंडिडेट्स के बाद लगभग आधे कैंडिडेट उससे फाइनल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाए, लिए जाएंगे। तो लगभग प्लस फाइव मार्क्स हर कैटेगरी में हो सकता है। प्लस फाइव होने का मतलब है कि जो जनरल की cut off है वो पैंसठ से सत्तर के आसपास पहुंच सकती है, थोड़ी बहुत ऊपर नीचे हो सकती है, और आपकी अस्सी की cut off पचास से पचपन जा सकती है। एस टी की cut off आपकी पैंतालीस से पचास के आसपास जा सकती है, और ओबीसी की जो cut off है वो साठ से पैंसठ के आसपास या इससे थोड़ी सी ज़्यादा जा सकती है। तो ये फाइनल cut off रह सकती है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।